नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो Hindalco Share ने इस जोन में अपना 52 वीक हाई प्राइस बनाया और उसके बाद इस शेयर में लगातार गिरावट चल रही है। और इसी के साथ दोस्तों इस शेयर में अभी 30 मिनट टाइम फ्रेम्स में यहाँ पर आप देख सकते हो एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म होते हुए दिखाई दे रहा है। तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं हिंडाल्को इंडस्ट्रीज शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और देखेंगे कि इस शेयर में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी आएगी या फिर कोई बहुत बड़ी गिरावट आने वाली है। इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए। और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले अगर बात आती है शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो 370.95 रुपीज़ का लेवल, मतलब हम 380 लेवल भी गिन सकते हैं। तो 380 का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले इस शेयर ने इस जोन में सपोर्ट लिया, फिर एक अच्छी तेजी आई, फिर वापस इधर सपोर्ट लिया, इधर सपोर्ट लिया, इधर सपोर्ट लिया। तो आप देख सकते हो इस शेयर ने इसी जोन में मल्टी टाइम सपोर्ट लिया है। तो दोस्तों अगर कोई भी गिरावट आती है तो ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट लेगा। अगर बात आती है शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो कि ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि फर्स्ट टाइम इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया, फिर गैप डाउन ओपनिंग के साथ बड़ी गिरावट, फिर वापस जब तेज़ी आई तभी भी इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया, सॉरी रेजिस्टेंस फेस किया और फिर वापस बड़ी गिरावट, फिर वापस तेज़ी आई, वापस इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया और अभी वापस गिरावट शुरू हो गई है। तो दोस्तों जैसे ही ये शेयर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा उसके बाद ही इस शेयर में तेज़ी आएगी। ये तो हो गया रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन। अगर बात आती है रेजिस्टेंस लेवल की, तो दोस्तों यहाँ पर 394 का लेवल एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब खरीदारी करूंगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक सिंपल लॉजिक है, आप देखो कि इस शेयर में अभी एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो रहा है। तो दोस्तों अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाता है तो मैं इस शेयर में खरीदारी करूंगा। और दोस्तों उसके बाद जो मेरे इंट्राडे या फिर हम शॉर्ट टर्म टारगेट्स कह सकते हैं वो रह सकते हैं फोर हंड्रेड टेन रुपीज़ से लेके फोर हंड्रेड थर्टी रुपीज़ तक के। और दोस्तों अगर बात आती है इस शेयर में गिरावट की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर 380 का लेवल ब्रेक करके डाउन साइड मूवमेंट दिखाता है तो इस शेयर में एक बहुत बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी और उसके बाद ये शेयर 370 से लेके 350 तक के टारगेट्स अचीव कर सकता है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।